प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे हैं? बहुत मैं उमिद करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे देखिए आज मैं आज की क्लास में आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ यूगपत समिकरण जो कि मैंने पिछले वीडियो में भी ये बता चुका हूँ कि यूगपत समिकरण को हल करने की वीधिया तो इन वीधियों में से हम लोगों को अध्यान करना है प्रतिस्थापन वीधि का देखिए मैं आज प्रतिस्थापन वीधि का दो नंबर प्रस्ण हल करने जा रहा हूँ आप लोग ध्यान देजिए ये यूगपत समिक्रण बहुत ही महत्वपूरण समिक्रण है आप इसको विशेष्ट ध्यान देए तो देखिए प्रस्ण है कि चार नमबर प्रस्ण है समिक्रणों को प्रतिस्थापन विधी से हल किजिए समिक्रण है एकस माइनस वाई प्रावर माइनस छब इसको हम माल लेते हैं समिक्रण नमबर एक इसके वाद एकस प्लस वाई प्रावर माइनस अठारव समिक्रण नमबर दो मैंने बताया था कि योगपत समिकरण को प्रतिस्थापन विधी से हल करने के लिए समिकरण 1 से या समिकरण 2 से X का मान Y के पदों में या Y का मान X के पदों में निकाल लेते हैं ठीक है तो देखो मैं यहां पर समिकरण 1 से समिकरण 1 से समिकरण 1 है X माइनस Y बराबर माइनस 6 that implies X बराबर माइनस 6 तो यह माइनस Y है इसको दाहने पंच में लेकर आएंगे तो प्लस Y बुझे RIGHTा ऐसको मालेते समिकरण 3 और देखे समिकरण 3 से जो X का मान प्राप्थ हुआ है यहां पर मैहने समिकरण 3 माना इसको तो इसमें X का मान प्राप्थ हुआ है यह x का मान समीकरण 2 में रखना है तो समीकरण 2 में आपनों को रखना पड़ेगा तो समीकरण 2 में x का मान रखने पर समीकरण 2 में x का मान रखने पर तो देखिए समीकरण 2 है x प्लस y ब्रावर माइनस 18 तो that implies x का मान कितना है माइनस 6 प्लस y इसके बाद प्लस y ब्रावर माइनस 18 ठीक है तो माइनस 6 को दाहिने पक्ष में लेकर आजाएगे और 1y, 1y, 2y ब्रावर माइनस 18 माइनस 6 को दाहिने पक्ष में मैं ने ला दिया तो प्लस च्शव हो जाएगा कितना? तो 2y ब्रावर यहां माइनस है और यह प्लस है चीद वीपरित है तो यह घट जाएगा तो 18 में से 6 घटाएंगे 12 माइनस 12 यहाँ पर 2 और y गुणा के रुप में है तो y ब्राबर माइनस 12 यह भाग के रुप में हो जाएगा 2 बटा 2 माइनस 12 बटा 2 That implies y ब्राबर 12 में 2 का भाग करेंगे माइनस 6 बाब जाएगा y का मान निकल चुका है माइनस 6 अब आप क्या करेंगे कि y का मान कीसी भी समिकरण में रख करके x का मान प्राफ्त कर लेंगे ठीक नँ? तो देखो कीसी भी समिकरण में 1 में रखो या 2 में रखो या 3 में रखो रखने पर दिखेए समिकरण तीन में य का मान रखने पर विकरतीन कितना है एक्स ब्रावर माइनस छोग प्लस य तो डेट इमपलाइज एक्स ब्रावर डेट इमपलाइज एक्स ब्रावर माइनस छोग प्लस वाई वाई कमान कितना है y कमान है –6 तो यहां रख लिजिए –6 that implies x بराभर minus 6 plus minus minus 6 that implies x बराभर minus और minus plus हो जाएगा 6-6 12 minus minus यहां पर जुड़ता है जुड़ जाता है और चिंग minus जाहिएगा तो हम लोगों का answer प्राप्त हुआ अतर एक्स बरावर कितना? माइनस बारवर और वाई बरावर माइनस छब ये सम्विकरण का हल गवा है यदि आप चाहेंगे तो किसी सम्विकरण में एक्स और वाई का मान रख करके उतर की जाच कर सकते हैं तो चलिए उतर की विजाच हम बता दें आपको उतर की जाच सम्विकरण एक्ट में रख रहे हैं ठीक न? तो लेफ्ट हैंड साइड इक्वल लेफ्ट हैंड साइड सम्विकरण एक का लेफ्ट हैंड साइड कितना है? X-Y है, X-Y, ठीक है, अब देखिए, यहाँ पर माइनस 12 हो जाएगा, ठीक ना, माइनस 12, इसके बार, माइनस Y का मान है, माइनस 6, माइनस 6, अब देखिए, माइनस 12, बरावर माइनस 12, माइनस और माइनस, प्लस 6, तो माइनस और प्लस माइनस होगा, भटेगे यहाँ पर, बारव में से 6 खटाएगे, तो माइनस 6 में आएगा, इसके बार, माइनस 6, तो समीकरण 1 का राइट हैंड साइड कितना है, माइनस 6, तो हम देख रहे हैं कि समीकरण 1 का लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइ है वो सत्य पाया गया तो लेफ्ट हैंड साइड इक्वाल राइट हैंड साइड ठीक है मैंने एंसर भी चार्ज कर दिया तो जिस विद्यार्थी को इस प्रश्न का हल प्राप्त करना हो वे इस स्क्रिंशर्ट के माद हमसे प्राप्त कर लें बहुत ही बढ़िया प्रश्न है चलिए मैं अब इसके आगे तीसरा प्रश्न बता रहा हूं ठीक ना देखे ये तीसरा जो प्रश्न है 3x प्लस 2y ब्रावर 0 समिक्रण नंबर 1 2x प्लस y ब्रावर माइनस 1 समिक्रण नंबर 2 अब मैं इस प्रश्न में आप लोगों को समिक्रण 2 से x कमान या y कमान निकाल रहा है ठीक ना तो चलिए समिक्रण 2 से समिक्रण 2 से ये आपका है 2x प्लस y ब्रावर माइनस 1 ये प्लस y है इसको हम इस प्रश्न में लाएंगे दाहिने प्लस में तो प्लस है तो माइनस हो जाएगा इसके बाद डेट इंप्लाइज एक्स ब्रावर ये दो गुणा के रूप में है दाहिने प्लस में आएगा तो माइनस 1 बाई 1 माइनस 1 माइनस y गुणा है इनर आएगा तो भार हो जाएगा अब जो है यह आपको प्राप्त हुआ है समीकरण 2 से एक्स का मान वाई के पतों में तो इसको जो है समीकरण 2 से जब आप निकालें तो समीकरण 1 में रखेंगे तो समीकरण 1 में समीकरण 1 में एक्स का मान रखने पर समीकरण 1 में एक्स का मान रखने पर तो समिक्रण एक है 3x plus 2y ब्रावर 0 तो that implies क्या हो जाएगा 3 गुणे x का मान माइनस 1 माइनस y बठा 2 इसके बाद plus 2y plus 2y ब्रावर 0 that implies 3 से गुणा के लिए plus और minus minus 3 से गुणा करेंगे एक में 3 हो जाएगा इसके बाद minus plus और minus minus 3 से गुणा करेंगे y में 3y हो जाएगा इसके बाद बठा 2 plus 2y बठा में 1 कर देते हैं ठीक न? ब्रावर 0 that implies minus 3 minus 3y plus 2y में 2 से गुणा करेंगे तो दूदो निके 4 हो जाएगा 4y और बठा 2 बरावर 0 बठा 1 that implies minus 3 minus 3y और plus 4y तो ये चीन बिप्रिधे घट जाएगा तो प्लस y बरावर प्लस y माइनस 3y माइनस 3 प्लस y बरावर कितना हो जाएगा? ये आपका हो जाएगा 0 ठीक न? गुणा कर देंगे तो से तो गुणफल क्या आएगा? गुणफल आपका आजाएगा 0 ही आएगा दो से माइनस 3 प्लस y बरावर 0 तो अगला इस्टेप इसका that implies y बरावर y बरावर ये minus 3 है इसको इधर लाएगे तो प्लस 3 बरावर ठीक न? ये आपका y का माण प्रावर हो गया है अब हमें किसी भी समिकरण में रख करके x का माण प्रावर कर लेना है तो चलिए समिकरण किसमें रखें? 3 में? चलिए समिकरण 3 में रख देते हैं समिकरण 3 में समिकरण तीन में किसका मान रखने पर तो एक्स प्रावर माइनस वन माइनस वाई बाई टू तो माइनस वन माइनस वाई का मान कितना है तो थ्री बाई टू तो इसको माइनस और माइनस यह जुद जाएगा तीन और एक-4 बटा तो चार में दोगा भागव रहेंगे-2 रहेंगा तो अदर अदर 1 परमा इस बरावर็ सिल है और वाई बराबर प्लास तीन यह आपका प्लास कहाँ ठीक है यदि आप उत्र की जांच करना चाहें तो जांच कर सकते हैं चलिए उत्र की जांच इसका भी बता देते हैं उत्र की जाच उत्र की जाच तो left hand side equal left hand side equal कितना? किस समिकरण को लें? दो को? चलो दो को लें लेते हैं तो समिकरण 2 का left hand side कितना है? 2 x plus y है 2 x plus y है समिकरण 2 का left hand side तो 2 गुड़े X का मांन कीतना है? माईनस 2 प्लस Y Y का मांन कीतना है? 3 है दो में 2 से बॉना कराओ 2 दो निके 4 माइनस 4 प्लस 3 4 में से 3 को घटा तो क्या जाएगा? माईनस 1 तो यहां पे राइट हैंड साइड इक्वल माईनस जो है माईनस एक तो left hand side equal right hand side यही आपका प्राप एंसर लोग है तो इस प्रस्ण का भी हल आप लोग स्क्रीन सर्ट के माद हम से ले लीजिए चलिए प्यारे बच्चों मैं यूगपत समिकरण हल करना आप लोग को सिखा रहा हूँ और आप लोग इसको जो है 30 अवस्य सिखें क्योंकि यह बहुत ही महतो पुरुण प्रस्ण है आपको अगली कच्चा में भी यह सहायक होगा धन्यवाद